नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 newsnetwork. तो दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण खबर बिहार सरकार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के जो निजी सचिव हैं उनसे जो है कि जुगत लगाकर अपने सूत्रों को भेजकर दिल्ली रवाना होने से पहले बिहार के मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री लालू यादव सहित इंडी गठबंधन के बैठक हेतु दिल्ली रवाना होने जा रहे थे। उससे पूर्व जो है कि संपर्क स्थापित कर संविदा पर नियोजित कर्मियों के लिए बहुत ही जरूरी अपडेट और महत्वपूर्ण खबर लेकर आए हैं। उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। तो बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार एवं तेजस्वी यादव, लालू प्रसाद यादव सहित बिहार के जो सरकार में शामिल बड़े-बड़े नेता हैं, वे सभी लोग इंडिया गठबंधन के बैठक करने दिल्ली रवाना होने से पहले उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के जो है कि निजी सचिव से हमारे सूत्रों ने जो है कि संपर्क स्थापित कर मशक्कत कर बात किया है। उन्होंने बताया कि बिहार के सभी संविदा नियोजित कर्मियों का जो मांग है उस पर जो है कि विचार चल रहा है। आपको बताते चले कि इंडिया गठबंधन के एक वरिष्ठ नेता भी वहां मौजूद थे। उन्होंने भी नाम नहीं बताने की शर्त पर बताया कि मुख्यमंत्री जैसे ही दिल्ली से आयोजित इंडिया गठबंधन की बैठक समाप्त कर वापस पटना पहुंचेंगे, सबसे पहले उनका काम है कि बीपीएससी द्वारा चयनित शिक्षकों का जो है कि त्याग पत्र 25 से अधिक की संख्या में लोग त्याग पत्र दे चुके हैं एवं कुछ चयनित शिक्षकों का डाटा जो है कि अपलोड नहीं किया जा रहा है। मामले की जांच कराएंगे और जो है कि सभी दोषियों पर कार्रवाई होगा। और इसके बाद राज्य में कार्यरत संविदा नियोजित कर्मियों के मामले में समान प्रशासन विभाग का पत्र जारी होने के बाद भी अब तक किसी विभाग द्वारा किसी भी samvidakarmi का वेतन वृद्धि का प्रस्ताव अब तक विकास आयुक्त तक क्यों नहीं पहुंचा, इसकी समीक्षा करेंगे और जो है कि इस पर जो है कि कार्रवाई भी करेंगे। जो दोषी होंगे उनको दंडित भी करने की बात उप मुख्यमंत्री के सचिव और जदयू के वरिष्ठ नेता जो वहां मौजूद थे उन लोगों ने बताया। चूंकि सारी बात संविदा कर्मियों की जितनी परेशानी है वह सब कुछ एक उनके निजी सलाहकार हैं, उनको जो है निजी सचिव हैं उनको, और जो है कि तमाम जो राजद के बड़े नेता मौजूद थे सभी लोगों तक बात को पहुंचाया गया। यह भी कहा गया कि सूचना के अधिकार के तहत आवेदन देकर जो है कि सरकार जवाब दी है और जो है कि सब कुछ सारा कागज पत्र जो भी उपलब्ध था समर्पित करके और उनको जो है कि कहा गया कि बिहार में आउटसोर्स कर्मी या वर्गीकृत कर्मी और संविदा कर्मी इन लोगों का वेतन वृद्धि का मामला लंबित है, जिसमें जो है कि सरकार के तरफ से पत्र जारी किया गया है, किंतु जो है कि उस पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हो रहा है, जिससे बिहार में जितने भी आउटसोर्स कर्मी हैं संविदा कर्मी है, सब में जो है कि गहरा क्षोभ व्याप्त हो गया है, जिस पर उन्होंने बातें बताई कि मुख्यमंत्री जब इंडिया गठबंधन की बैठक से लौटेंगे तो सर्वप्रथम बीपीएससी में कार्यरत शिक्षकों का जो नियुक्ति हो चुका है और डाटा अपलोड नहीं है, उस मामले की समीक्षा होगी, जांच होगी और जो उसके अलावे जो 25 के करीब में जो लोग योगदान नहीं दिए हैं उस पर कार्रवाई होगी। वहीं जो है कि सहयोगी दल के एक बड़े विधायक थे जो कि मुख्यमंत्री के रवानगी से पहले बताए कि बिहार के सिस्टम में थोड़ी गड़बड़ी है, अफसर लोग जो है कि राजनेताओं की बातों को मानने में आनाकानी कर रहे हैं। वे बताए कि सरकार में बैठे नेताओं ने आदेश तो निकलवा दिया, लेकिन यह दुर्भाग्य वाली बात आप बता रहे हैं कि इस पर आगे की कार्रवाई अब तक नहीं हो सकी। सब कुछ अधिकारियों के द्वारा होता है, पता नहीं चल पा रहा है कि संविदा कर्मियों का मामला क्यों रुका हुआ है। उधर सरकार में शामिल एक बड़े नेता ने मुख्यमंत्री के रवानगी के पूर्व यह दावा किया कि दिल्ली की बैठक की वापसी के बाद मुख्यमंत्री स्वयं संविदा नियोजित कर्मियों के मामले का समीक्षा कर उचित कार्रवाई करेंगे, जिनसे बिहार के संविदा कर्मियों में जो है कि आउटसोर्स कर्मी और वर्गीकृत कर्मी के मानदेय में वृद्धि होने लगेगा। इन सारी बातों के साथ साथ इधर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने जो है कि उस चीज़ को देखा, सुना और उनके समक्ष ही जो है कि कागज पत्र सब कुछ जो है कि उनके निजी सचिव को सौंपा गया। संविदा कर्मी के संगठन के नेताओं ने भी उनसे मुलाकात किया था, इस बात को भी वे लोग बता रहे थे। समान प्रशासन विभाग के पत्र पर कार्रवाई नहीं करने की शिकायत बड़ी संख्या में जो है कि उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री के पास भी पहुंच रहे हैं और लोग जो है कि संविदा पर नियोजित कर्मी भी पत्र भेज रहे हैं, हमने भी पत्र भेजा। इसके अलावे बिहार के बड़े अधिकारियों से जो है कि सूत्रों को भेजकर संपर्क स्थापित करवा कर जानकारी प्राप्त की, जिसमें बिहार के मुख्य सचिव के द्वारा जो है कि यह स्पष्ट कहा गया कि बिहार में जितने भी संविदा नियोजित कर्मी हैं उन सभी के लिए समान प्रशासन विभाग का जो पत्र है उसकी शिकायत आप दे रहे हैं, आपके स्तर से जो है कि पत्र प्राप्त हुआ है जो कि मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग में लंबित है और जो है कि इसकी जानकारी बिहार के मुख्य सचिव मोहम्मद आमिर सुबहानी तक हमने पहुंचा दिया और सारे पत्र और कागजात भी उनको समर्पित करवाए, जिसके बाद उन्होंने जो है कि उचित कार्रवाई कर जल्द ही संविदा पर नियोजित कर्मी, आउटसोर्स कर्मी और वर्गीकृत कर्मियों के वेतन में वृद्धि करवाने का जो है कि आश्वासन दिए। मुख्य सचिव के द्वारा जो है कि आश्वासन दिए जाने पर संविदा कर्मियों के वेतन वृद्धि में हो रही विलंब में समाप्ति की उम्मीद जागृत हुई है और अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि बिहार में जो है कि यह मामला ज़्यादा दिनों तक लंबित नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें जो है कि अधिकारी लोग जो है कि कुंडली मार देते हैं, बैठ जाते हैं, ठंडे बस्ते में फाइल को डाल देते हैं, उसके पीछे उनकी क्या मानसिकता होती है यह सभी लोग जानते हैं, कहने की कोई बात नहीं है।
और कहना उचित भी नहीं है। लेकिन बड़े अधिकारी जब फटकार लगाते हैं, नेताओं के कानों तक धीरे धीरे बात पहुंचती है और मामला जब शोरगुल में तब्दील होने लगता है, न्यूज़ पोर्टलों पर हम जैसे पत्रकार खबर चलाते हैं, तब जाकर जो है कि छीछा लेदर होने पर अधिकारी लोग फाइल से कुंडली हटाकर और जो है कि उस पर कार्रवाई करते हैं। बहरहाल बिहार के उप मुख्यमंत्री के सचिव ने, ने जो कागज पत्र लिए हैं वह सब उप मुख्यमंत्री एक नज़र जरूर देखेंगे और उस पर जो है कि संज्ञान करेंगे। इधर बिहार के मुख्य सचिव तक भी हमने जो है कि पत्र और आवेदन और सरकार द्वारा प्राप्त पत्रों को पहुंचाकर संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी और वर्गीकृत कर्मी के वेतन वृद्धि हेतु जारी पत्र पर कार्रवाई नहीं किए जाने की शिकायत से संबंधित बातें कहकर और उनसे सवाल पूछने का काम किया, जहां उन्होंने जो है कि आश्वासन दिए हैं। और अब जो है कि कहा जा रहा है कि इंडिया गठबंधन की बैठक के उपरांत जब बिहार के मुख्यमंत्री आएंगे और मुख्य सचिव और सब साथ बैठेंगे, तब इस पर जो है कि विशेष कार्रवाई होना तय है, क्योंकि पत्र जारी होना जो है कि कोई इसी तरह नहीं जारी हो जाता है। पत्र जारी करने का मतलब होता है उस पर कार्रवाई, और कार्रवाई में यदि जो है कि देरी हो रही है तो निश्चित तौर पर जो है कि अविश्वास पनप रहा है, संविदा कर्मियों में जो है कि क्षोभ व्याप्त हो रहा है और संविदा कर्मी परेशानी में है। लेकिन सब तरह से हमने जो है कि इस पर कार्रवाई करवाने हेतु अपने सूत्रों के माध्यम से जो है कि प्रश्न पूछने के साथ साथ कागजी लिखित आवेदन भी समर्पित करवा दिया है, जिस पर मुख्य सचिव का आश्वासन बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि नेता झूठ बोल सकता है, अधिकारी झूठ नहीं बोलते हैं। तो इससे जुड़ी हुई अगली अपडेट लेकर हम जल्द ही मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।